ये स्टोरी उन लोगों के लिए है जो अपनी जिंदगी में समय का सही तरह से उप्योग नहीं करते हैं। समय का महत्व समझना बेहत जरूरी होता है। जिन्दगी में हमें जो हासिल करना होता है वो हमें सही वक्त पर हासिल कर लेना चाहिए क्योंकि जिन्दगी मौके कम और धोके ज्यादा देती है समय हाथ से निकलने के बाद केवल हमारे पास पच्चतावा ही रहता है जब हम उस गुजरे समय पर पच्टाते हैं, तभी भी हमारा समय ही गुजर रहा होता है। एक दिन स्वामी विवेकानंद नदी के किनारे बोट का इंतजार कर रहे थे। तब वहाँ पर उनके पास एक साधु आकर बैठ गए। साधु ने स्वामी विवेकानंद से पूछा कि आप यहाँ पर क्यों बैठे हो। स्वामी विवेकानंद ने कहा कि मेन यहां पर बोट का इंतजार कर रहा हूँ साधु ने पूछा आपका नाम क्या है विवेकानंद ने कहा कि मैं विवेकानंद हूँ साधु चौक गए और कहने लगे कि आप सच में वो महान स्वामी विवेकानंद हैं वो ही है विवेकानंद ने कहा कि हाँ मैं ही स्वामी विवेकानंद हूँ साधु ने विवेकानंद के कहा कि तो फिर आप क्यों यहाँ पर बैठे हो और इतना कहते ही साधु पानी पर चलने लगे साधु ने पानी पर चलते हुए स्वामी विवेकानंद से कहा कि देखो मैं पानी पर चल सकता हूँ, क्या आप नहीं चल सकते हो। स्वामी विवेकानंद ने उसका उत्तर नहीं दिया। कुछ देर बाद बोट आ गई और स्वामी विवेकानंद ने उस साधू से कहा कि आप भी चलिये मेरे साथ उस पार बोट में। साधू बिना कुछ सोचे तुरंत विवेकानंद के साथ बोट में बैठ गए। स्वामी विवेकानंद ने उस पार पहुचते ही बोट का भाड़ा दिया सिर्फ एक रूप आये। की है उस विद्या के लिए केवल पचास पैसे। दे कर आप इस पार से उस पार जा सकते हो। यानि केवल पचास पैसे के लिए आपने अपने पंद्रह साल बिगाड़ दिये। स्वामी विवेकानंद का कहने का तातपर्य सिर्फ यही था कि हमें समय सा सदुपयोग करना चाहिए। हमें इस तरह बेकार के कामों में अपना समय नहीं बिगाड़ना चाहिए। किसी ने क्या खूब कहा है, वक्त कहता है, मैं फिर ना आउगा, क्या पता मैं तुझे हसाऊंगा या फिर रुलाऊंगा, जीना है तो इस पल जी ले, क्योंकि मैं इस पल को अगले पल तक न रोक पाऊंगा। अगर आपको हमारी स्टोरी अच्छी लगी हो, तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए और कमेंट में बताए कि कैसी लगी आपको ये स्टोरी, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।